हेलो गूड आफ्टरनून एंड वेलकम तू माई यूट्यूब चैनल आई होप आप सब अच्छे होंगे अच्छे से अपना ख्याल रख रहे होंगे और आगे एक और वीडियो के साथ और मैंने कल अपने ट्वीटर पे ट्वीटर हैंडल से ट्वीट किया था कि जो आज की वीडियो होने वाली है बहुत जबर्दस्त होने वाली है विकॉस आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया वर्सिस पाकिस्तान जो कि कल 24 अक्टूबर को दुबई के मैदान से खेला जाएगा व्ल्ड कप T20 का आगास इंडिया और पाकिस्तान दोनों आपने सामने ए सब्सक्राइबर हमारे हो गए है और दीरे दीरे फैमिली ग्रो रहे है तो जितना मैं आप लोगों का थेंक्यू करना चाहूं उतना कम है दिल से शुक्रिया आप समका विकॉस मेरे लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि कम समय में इतने सारे फैमिली के मेंबर जुड़ के विगेस्ट मैच जो वर्ल्ड कब में बात करें सबसे बड़ा मैच होने वाला विकॉस इंडिया वर्सावाइबद तर्पाकिस्टाण और पैशा जिनुएर्ट होता है और जितना पैशा यहां से ICC को अन होगा वह फिर फिर डिस्ट्रिब्यूट होता है छोटे-छोटे जितने भी बोर्ट हैं सो अगर मैं बात करूं सबसे बड़ा मैच इस्ट्री का और कल मैच देखने में बड़ा मज़ा आएगा सो आज की वीडियो में हम दोनों टीमों की बात करेंगे प्लेइंग 11 की बात करेंगे स्टैट्स की बात करेंगे कौन सी टीम स्ट्रॉंग लग रही है कौन सी हलकी लग रही है क्या इंडिया कर सकता है क्या पाकिस्तान कर सकता है यह हमारा पहला सग्मेंट होगा इसके अलाव आज से जो लीग स्टेज का जो सूपर ट्वैल लीग स्टेज का मैश शुरू होंगे कौन-कौन सी टीम होंगे वो भी आपको बताता चलूँगा और उसके बाद मेरा जो नया सेग्मेंट मैंने जोड़ा है कुवे के मेंड़क उस पर भी एक दो बाद जरूर करते चलेंगे और इसमें जो दोनों टीमें हैं इंडिया वर्सिस पाकिस्तान इंडिया की मैं आपको प्लेइंग 11 बताता चलूँग आपकी कोई प्लेइंग 11 हो सकती है तो प्लीज मुझे कमेंट करके बताएं सो मेरे लिए जो मेरी प्लेइंग 11 है वो है रोई शर्मा, केल राहूल, विराट कोली, सूर्य कुमार यादव, रिशाप पंथ, हार्दिक पांडया, जडेजा, अश्विन, शामी, बुम्रा और बुवनेश्वर डिपेंड ओन कंडिशन और डिपेंड ओन पिच, अगर पिच में थोड़ा सा भी ड्राइनेस है, थोड़ी सी भी गुमाओ अगर लगता है कि बाद में या पहले हो सकता है, तो अफकोर्स आप बुम्रेश्वर की जगे है, वरुन चकरवर्ती को भी आप डाल सकते हैं, लेकिन कल की जो पिच होगी, अभी कुछ दिनों से मैच नहीं हुए तो शायद फ्रेश पिच हो, तो देखना पड़ेगा फ्रेश पिच है, तो शायद आभी स्पीनर्स को मदद ना मिले, लेकिन ये मेरी टीम है, आप लोगों की क्या टीम है, प्लीज कमेंट करके बताएं इसके अलावा अगर हम पाकिस्तान की बात करें, बाबर आजम, रिजवान, और फकर जमान, मुहमद अफिश, शॉइब मलिक, आसिफ अली, शदाब खान, अमाद वसीम, हसन अली, शाहिन, हरिश रो, ये ही वो टीम है, जो इनोंने प्रेक्टिस मैच में या वार्मप मैच म अतारी थी, वो ही टीम ये मुझे लगता है, खिलाएंगे, बिकोस जितनी भी और बाकी टीम होने वार्मप मैच खेले, अपने सभी कॉम्बिनेशन को ट्राइ किया, एकसेप पाकिस्तान ने ऐसा कोई चेंजिज नहीं किया, और इस चीज़ की अगर आप निउस, अगर किर टीम कॉम्बिनेशन को चेक करते हैं, आइटेंक मुझे लगता है कही ना कहीं पाकिस्तान से चूक हुई, या कोई पाकिस्तान की इसमें माइंसेट या कोई स्ट्रेजी भी हो सकती है, कि हम अभी कुछ एक-डोप्लेयर को ना दिखाएं, जैसे हैदर अली, for me हैदर अली का inclusion इस team में होना बनता है बट आप पाकिस्तान camp से आप इस चीज़ की उमीद नहीं करते हैं वो ज्यादा changes में विलिव नहीं करते हैं same pattern के साथ खेलते हैं so guys यह होगी पाकिस्तान की team अब man to man marking करते हुए चले रिजवान हैदर या चलो पहले बाबर आजम और रोही शर्मा दोनों वर्ल्ड class player पाकिस्तान के लिए player to watch बाबर आजम होंगे अगर वो चलते हैं तो पाकिस्तान team के लिए बहुत बड़ी चीज़ होगी विकोज उनकी पूरी betting की जो backbone है वो यहां बाबर बाबर आजम के उपर आते प्लस वो captain भी है और वर्ल्ड class player है no doubt about it उनकी एक पसंदिता शॉट है वो cover drive है बहुत अच्छे लगते आंखों को soothing लगते हैं लेकिन साथ साथ हम उसकी कमी भी बताएंगे जो बोल अंदर आती है या केशव महराज spinner है हमारी टीम में भी लेफटी spinner है जड़ेजा अगर क्यूंकि आप सब को पता जड़ेजा का spin ज्यादा टन नहीं होता वह एंगल के साथ अंदर लाते हैं अगर अर्ली ओन अगर हम जड़ेजा को एक दो ओवर के लिए यूस करते हैं एक ओवर के लिए भी तो कहीं न कहीं बाबाराजम हमें फस्ते हुए दिखाई देंगे तो देखिए स्टेशन होता है कि सीबी टीम का वीडियो एनलस्त होते हैं उनका काम ही होता है और जब आपके पास मेहंदर सिंग धोनी जैसा मेंटर हो तो उनको पता है कि बाबाराजम जैसे प्लेयर को कैसे जल्दी आउट करना है अगर आप उनकी कम्यों भी देखेंगे तो आप उनकी खूबिया भी जान करने का विराट कोली रोई शर्मा बी-सी-सी रविशास्तरीकर रीजन ही यही था कि जो दिमाग चलता है उनका विकेट के पीछे से चलता था अब वो कैसे प्लेयरों को उनका रोल समझाएंगे सो यह बाबराजम के लिए चोड़ी सी जो उनकी जीक नैस है उस पे शायद इंडियन टीम ने काम किया होगा इसके अलावर रोई शर्मा के साथ भी एक में इशू है जब लेफ्ट आम जो बोलर होता है वो जो अंदर आली बोल पर बड़ा प्रशान करते हैं शाहिन शाह अफृदी उनकी टीम में एक ऐसे बोलर है जो इंडियन बैट्समेनों को उप लेफ्ट लेए और चार निकाल देती है तो आइज फीर इंडिया को रुकना नामुम्किन होगा अगर आम बात करे तो बाबराजम के पीछे एक सैंचुरी है जो कि आप किसी नंबर भी खलाएं लेकिन ओपनिंग में और आई पेल में और इंटरेशनल मैचिस में उनकी बैटिंग में यही फरक है क्योंकि वह कप्ता नहीं करते थोड़ा प्रेशर होता है और जब वह इंडियन में खेलते तो उनके पर कोई प्रेशर नहीं होता वह 20-25 बोलों में हाफ सेंचुरी कर देते अगर आपके पास ऐसा थिरी सिक्ष्टी प्लेयर हो जो 20-25 बोलों में हाफ सेंचुरी कर दे तो आइटिंग तो कोई ऐसा प्लेयर आपको अगर ऐसे रन दे दे क्योंकि पावर प्लेय में ही वह 30-35 बना देते हैं जब आप और एक चीज़ में बताते चलूं कि पावर प्लेय इतना इंपोर्टेंट होने वाला है इस वर्ल्ड कप में बिकोज जो टीमें पावर प्लेय में कम से कम विकेट खोके अगर 6 ओवर में 50-55 रन भी बनाती है तो कही न कहीं वो मुमेंटम और इन पिछों पे 150-170 रन बहुत जादा होते हैं डिफेंड करने के लिए बट एक फेक्टर होगा कि वह फॉर्म ठोड़ा डिप कर रहे हैं और राहुल की फॉर्म जो है वह लगी हुई है दोनों प्लेयर दोनों टीमों के दोनों जो ऑपनर है उनके उपर दारोंदार होगा इसके बाद को तीसरे नंबर वे कोली उदर फकर जमान कोई कोंपैरिजन नहीं है किसी भी डबल लेते हैं तो और की अवरेज निकाल देते हैं और वी कोणी बहुत बड़ा प्लियर ओर प्रेशर गे में बहुत अब Gal प्लेयर और काफी एक्सपीरियंस है लेकिन अभी वह या उससे पहले बिलकुल लग रहा था वाव मैच में वह बिलकुल भी वह उतना फिट नहीं है और फॉर्म भी नहीं लगी हुई लेकिन सूर्यों कुमार यादब भी एक एक्सपीरियंस डॉमेस्टिक प्लेयर हैं और उ चलते हैं रिशापन्त और सौई मलिक अगें गुड़ बैस्मेन वर्ल क्लास बैस्मेन क्यूंकि 99 से लेके स्थिल इन टीम और इतना बड़ा प्लेयर कहीना कहीं टीम के लिए मोराल बूस्ट के लिए या टेकनिक स्टेटेजी कुछ ना कुछ तो टीम को फाइदा देंगे को बस कंसर्ण यही है कि फॉर्म का बड़ा इशू चल रहा है और रिशापन्त की फॉर्म आप देख चुके हैं कहीना कई पाकिस्तानी बैस्मेन को अगर दो प्लेयरों की बात करूं हफीज और इन दोनों के एक्स्पिरियंस का एज है बट कहीना कहीं प्रेशर गेम में आ की सब को यह दिखा के कि विराठकोली जो है वह अभी उन्हें लंका में कि पांड कि आirmका हारडिक- honestly क्टरेंट वह बहुत कामयाब हो सकते हैं इसके अलावा जड्डू और शयदाब खान नो कोंपरेशन विकोज जड़ू व्ल्ड-क्लास विल्डर बालर बॉल्ड बोथ शयदाब खान बैटिंग जब ध्यान दिया बॉलिंग खराब कर दिया है लेकिन अगर वह अपनी बॉलि में वो जो बॉलिंग करते हैं उनसे भी बचना होगा उनकी बॉलिंग वो कौनाल पांडे की तरह या जड़ू की तरह बड़ा तेज कुई बॉल डालते हैं सो वो प्लेयर भी अगर आप उनको अच्छे समझ के खेलते हैं तो फिर इंडिया के लिए च्छा होगा इधर अश् अश्चा नहीं था शमी का जो लास्ट मैस था वह बहुत अच्छा था दोनों बैटिंग कर सकते हैं कोई करन मार सकते हैं बट डिपेंड करता है कि बोलिंग कौन सच ची करेगा मुझे लगता है कि शमी के पास ज्यादा वेरियेशन है वहां से वो जो बोल रिलीज करते हैं जब सीम पर बोल पड़ते हैं वो कहीं भी काटा बदल सकते हैं तो एक एज उनके पास वो भी है बुम्रा और शाहिन आइटिंक मेरा कहने से कुछ नहीं हो सकता आपके जो लेफ्ट आम अच्छे बोलर थे पाकिस्तान के लिए मौमद आमेर जिनोंने आपको चैंपिन ट्र एकोनोमी का जो फर्क होता है इसके अलावा बुम्रा और हालिश्राओ बुम्रा के पास क्लास है और मैं कुछ नहीं करना चाहता अगर आप लीक्स की बात करें जो लेकिन पाकिस्तान के लिए बॉलिंग करते तो उतने कारगर साबित हुए हैं और मेरा कहना कुछ नहीं बन हारिस टेपिया कहते हैं कभी कुछ आपकी टीम के खुद के लोगों का आपके देश के अवाम के लोगों का उन पे बरोसा नहीं है तो मेरा कॉम्पेरजन करना तो शादिया बनता नहीं है इन्डिया वरसिस पाकिस्तान का जो कल बड़ा मैच होने वाला है उस पे मेह एक छ जीरो है अब कल देखना होगा 5-1 होगा या 13-1 होगा बट ऑन पेपर सभी ने इंडिया की तारिफ की है और इंडिया के अपर हैं चांस जीतने के हैं इंडिया को प्रेशर हैंडल करना आता है इसके अलावा मैंने कोली और बाबर की जो दो बाते हुई थी वो मैंने यहां पर ली है विराट कोली सेट इस इस ए रेगुलर मैश पोर अज़ और फिल एनी प्रेशर वाइक ओली सेट इस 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 अ कोशन कोशन मार्क यहां था कि कोली ने यह क्यों खा उसके रीजन है विकॉस प्लेयर आर इन गूड फॉर्म प्लस आर रिकॉर्ड एंड आँ आई प्ल सी कि बात इसलिए नहीं है क्योंकि अगर आप इसको एक नॉर्मल गेम की तरह लेंगे एक्स्ट्रा बर्डन अपने उपर डालेंगे तो आई तिंग वह आपकी लिए हानिकारा को या आपकी मैच के लिए भी मुश्किलात पैदा कर सकता है तो विराट कोली का कहना इसलिए थ वरी की बात है दो वार्वाप मैच हुए वेस्ट इंडीज और पाकिस्तान को कहते हैं कि बहुत तीम अनप्रेक्टिबल और इनका इशू यही है कि कभी भी किसी भी टीम कभी भी हरा सकते हैं लेकिन वो जो टैग है शायद उस टैग के अलावा इनको खेलना होगा और आप पैटरिंज चीफ एंप पीम इम्रान खान उन्होंने अलग से प्रेशर डाला हूए कि आपको इंडिया को हराना है आपको नूजिलेंड को और आप चाहे वर्ल्ट अब गजीते ना जीते हैं इंडिया से जरूर जीते और न्यूजिलेंसे भी जीते इसके अलावा आपके chairman कह चुके हैं कि आपको प्रेशर जो एवो इंडिया के ओपर पाखिस्तान के ओपर नहीं होगा वह रहें बेकुज उनके हार के लिए कुछ भी नहीं है लेकिन आपको इन दोनों टीमों से आप एक सबीकर कहते प्रेशर होगा वेस्ट इंग्लैंड ऑस्टेलिया अफ्रीका श्रिलंका बंगलादेश ग्रूप टू में इंडिया पाकिस्तान न्यूजरेंड अफगान स्कॉटलैंड नमीबिया यह दोनों टीमें यह चार टीमें आई हैं श्रिलंका बंगलादेश यू एवर्ड़ी नोस कि वो टीम कैसे गिवन डे पर क्या कर सकते हैं लेकिन स्कॉटलैंड नमीबिया ना भूलें अच्छी टीमों को अराके क्वालिफाई किया है और यह किसी भी यह भी कोई ना कोई मैच में अपसेट कर सकती है इसके अलावा आज से गुरूप स्टेज के मैं स्टार्ट होंगे पहला मैच ऑस स्टीव सिमिट फॉर्म में हैं नीचे आपके मैकसल फॉर्म में हैं स्टॉइनिज फॉर्म में बोलर्स आपके बहुत अच्छा कर रहे हैं और इसके अलावा जो मेरे लिए साउथ अफ्रिका से प्लेर टू वाच होंगे अगर माकरम को खिलाते तो बहुत अच्छे मैच और होगा शाम कोई वेस्ट इंडिस वर्सिज इंग्लेंड एक मैच हारा है इंडिया से अच्छे रन किये बॉलिंग अच्छी नहीं हुई लेकिन न्यूजिलेंड के किलाव बॉलिंग अच्छी की सो दोनों चीज़े फॉर्म में हैं इंग्लेंड बैस्वन फॉर्म म की इसी टूर्णमेंट बहुत अच्छी शुरुवात करते हैं बाद में चाहे जाके कुछ भी हो जाए और डिफेंडिंग चैंपियंस भी हैं यह लोग वेस्ट इंडिस अभी फॉम में नहीं है अफगानिस्तान से भी हारी और आपका पाकिस्तान से भी हारी बट हम जानते हैं इस टीम में मैच प्लेयर हैं पॉलाड ब्रावो गेर लुइस मालब नाम लीजिए हिटमायर और नीचे अच्छे बॉलर हैं और आपके रवी राम पॉल हैं लेकिन यह टीम स्टार्टिंग में बहुत अच्छा करती है सो मुझे कहीं ना कहीं अगर फो मी इंग्लेंड क मैं जरूर करूंगा और आप सब को पसंद आएगा तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं इंडिया ट्राइंग टू गेन मोराल एज दे हैव लॉट प्रेशर वन देम हाव दू यू नों कि इंडिया पर प्रेशर है अब तुमने अपनी टीम के ओपर प्रेशर डाला इंडिया और चलो में इस पर झोडता हूं अगर ख़ुडाना खास्ता !!! आप ही लोग कहते हैं इंशाओला मैं जिता आदो मांशाओल्ला मैं जिता दो अगर आप यह में जीत हो जाते हैं तॉ आप इंडिया से मैं जीतने हैं और मेरा सवाल पूरी पाकिस्तनी आगा चाहिए वो मुझे देखते हो या ना देखते हूं आप इंडिया को हराने आया है वर्लक जीतने आया है तबी विराटकोली ने काई इस मैच हमारे रेगुलर मैच है कोई तो हर बंदा चाहता है कि यह ट्रिब्यूट दिया जाए विराट कोली को तब ही दोनी का इंक्लूजन हुआ है रवी शास्तिरी खुश है रोहिष शर्मा और विराट कोली की बॉंडिंग नजर आती है केल राहुल की फॉर्म नजर आती है मेरे भाईयो सोच के समझ के बात करें मैं कहता हूँ आप इंडिया को अरा दे खुश हो जाए और वेल्टकब से बाहर हो जाए उसका क्या फाइदा आपकी किर्किट भी वहीं रहेगी इंडिया से आपका मैच है ऐसा मैच लें जो जीतेगा अच्छा खेलेगा जो जीतेगा बिल्कुल कुनो डाउट लेकिन रिकॉर्ट्स अपनी जगह है ओन पेपर अपनी जगह है गीवन डे पर कोई भी टीम किसी को भी आखती है वह अलग जगह है लेकिन फोकस क्या है यह तूर्णामेंट जीत के अपने कंधे पे वो स्टार लगाना या सिर्फ इंडिया को औराना आइटिंग सब्सक्राइब मुझे प्लीज रिप्लाइब दें और कोमेंट करके आंसर दें बाबर है सो मच पोटेंशल डेट ही कैन इसको 120 वलकप अगेंस इंडिया नो डाउट लेकिन हमारे ओपनर क्या वांकंचे खिलने जा रहे हैं चार सेंचुरिय है रही शर्मा की और आप सबको पता है जब केल रावल और रही शर्मा फोम में होते हैं तो दस ओवर में गेम पलट देंगे वह पूरा अगर यह दोनों ऑपनर शे ओवर तक भी टिक गए तो आप लेकर स्कूर देखना गया के सो भाई बातते करना अलक बात है अगर आप ehkä हो अरा किसी टीवी चैनल के बैठके सशुराण चाहें चीडिया के चैनल पर आते कि कौन टीम अच्छा खेलेगी मैं अपनी टीम को सपोर्ट करूंगा आप लोग सपोर्ट करेंगे बट जो टीम अच्छा कहलेगी वह जीतना है पाकिस्तान से जीतना नहीं है बिगेस्ट मैच होगा वह ICC के लिए होगा उनको पैसे कमाने है हम एक रेगुलर मैच ही तरह ले इंडिया एकवान है और प्रेशर मैंच अगर आप कहते हैं तो प्रेशर पाकिस्तान पर जादा है इंडिया पर कोई प्रेशर नहीं है इंडिया फेटर को यह जोड़ के कि मेरी हाथ जोड़ के मिनियोप कर एट तो अब लोग नहीं बताएंगे तो दिक्कत हो जाएगी क्योंकि आपकी अवाम भी पूछ रहे हैं वाई सब कौन सा करते हो आज की वीडियो में इतना ही आपको मेरे सेग्मेंट पसंद आया होगा प्लीज लाइक एंड शेर माइवीडियो कमेंट करके बताएं बैल का इकन दमाना न बोलें कि प्लीज सब्सक्राइब दिस चैनल और जैसे मैं आप लोग मुझे प्यार दे रहें मैं ऐसे ही मेहनत करता रहूँगा और आप लोगों के सामने अच्छा अच्छा कॉंटेंट ले के आता रहूँगा तो आज की वीडियो में इतना ही मिलेंगे कल जो आज के मैच